2 और 3 जनवरी की दरमियानी रात को आखिर ऐसा क्या हुआ कि जोशीमठ के एक बड़े हिस्से में बड़ी-बड़ी दरारें आ गई। 3 दिन जोशीमठ में रहकर मैंने विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले लोगों से बातचीत की। इस बातचीत में एक बात लगभग हर मिलने वाले ने कही और वो बात है 2 और 3 अक्टूबर की दरमियानी रात को जमीन के नीचे हुई हलचल, जो एक बड़ा विस्फोट भी हो सकती है।
गढ़वाली गायक नरेंद्र सिंह नेगी जी का एक गीत है, नौ परे विकास का विनाश कैन केरी ये पहाड़ को खोज हुए सणी पछाण हुए सणी, यानी कि विकास के नाम पर पहाड़ों का विनाश किसने किया उसे पहचानो। जोशीमठ की तस्वीरें इस गीत को एक बार फिर साकार कर रही।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सरकार की नहीं सरोकारों की बात, baatbolegi. मैं trilochanbhatt. इस वीडियो में हम जोशीमठ में भूधसाव के कुछ और पहलुओं पर बात करेंगे। इससे पहले कि आगे बढ़ें, आपसे इस वीडियो को अंत तक देखने, लाइक करने, कमेंट करने और इस चैनल को सब्सक्राइब करने का विनम्र अनुरोध है।
हालांकि जोशीमठ के कई हिस्सों में एक वर्ष से ज्यादा समय से दरारें आ रही हैं, लेकिन 3 जनवरी की सुबह जब जोशीमठ के लोग घरों से बाहर निकले तो मंजर बदला हुआ था। यह बात हर व्यक्ति बता रहा है कि उस रात कुछ तो हुआ था। जोशीमठ में हमें कई ऐसे लोग मिले जिनका कहना था कि 2 और 3 जनवरी की रात करीब 1:30 से 2 बजे के बीच कुछ हलचल महसूस हुई थी। कुछ लोगों को लगा कि भूकंप का झटका था, लेकिन उस रात कोई भूकंप नहीं आया था। ज्यादातर लोगों का कहना था कि ntpc ने जमीन के अंदर शायद कोई विस्फोट किया था। लोगों को आशंका है कि यह विस्फोट tunnel में 2016 से फंसी टीबीएम यानी tunnel बोरिंग मशीन को निकालने के लिए किया गया था।
जोशीमठ की इस तबाही के लिए इस टीबीएम को भी जिम्मेदार ठहराया जाता है। टीबीएम एक भारी भरकम मशीन होती है जिसे tunnel बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
तपोवन विष्णुगाड परियोजना की मुख्य tunnel बनाने वाली ये टीबीएम सबसे पहले 2009 में हेलंग से करीब 3 किलोमीटर आगे फंस गई थी। इस जगह से अब भी 200 लीटर प्रति सेकंड पानी निकल रहा है। उसके बाद ठेकेदार कंपनी एल एंड टी ने कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। दूसरा कॉन्ट्रैक्ट हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी को मिला। टीबीएम को निकालकर कुछ आगे बढ़ाया गया, लेकिन 2012 में यह मशीन फिर फंसी। तीसरी बार 2016 में फंसी और अब तक फंसी हुई है।
उसके बाद यहाँ पर वैज्ञानिकों ने नापा कि ये तीन किलोमीटर अंदर सेलंग से tunnel गई थी और उसके बाद 700 लीटर प्रति सेकंड पानी का बहाव निकला है। दूसरी घटना फरवरी 2012 और तीसरी घटना अक्टूबर।
इसी tunnel में काम करने वाले एक व्यक्ति ने नाम का जिक्र न करने की शर्त पर बताया कि इस समय टीबीएम जोशीमठ के आगे करीब करीब परसारी गांव के नीचे है। सुनील गांव को यदि धरती की सतह मान लिया जाए तो यह मशीन सतह से करीब डेढ़ किलोमीटर नीचे इस समय है। और उन्होंने हमें यह भी बताया कि ये र-, मशीन अपने तल से लगातार ऊपर उठ रही है और क्यों उठ रही है इसके कारणों का अभी पता नहीं चल पाया, अभी जांच भी नहीं की गई है और यह एक खतरनाक संकेत है। जोशीमठ में ज़्यादातर लोगों का कहना है कि इसी टीबीएम को निकालने के लिए हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी जमीन के नीचे विस्फोट कर रही है। हालांकि टीबीएम की स्थिति बताने वाले व्यक्ति का कहना है कि एचसीसी कंपनी छोटे विस्फोट करती है, लगभग 500 सेंटीमीटर के होल में। इससे जमीन पर इतना इंपैक्ट होने की संभावना नहीं होती है जितना जोशीमठ में देखा जा रहा है। इसके बावजूद इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता कि 2 जनवरी की रात को वहां कोई भारी विस्फोट किया गया था। इसरो की रिपोर्ट भी इस तरफ इशारा करती प्रतीत हो रही है कि जोशीमठ के नीचे इन दिनों कुछ न कुछ बड़ा घटित हुआ है। इस रिपोर्ट के अनुसार पिछले 7 महीने में जोशीमठ की जमीन 9 सेंटीमीटर धंसी थी और हाल के 12 दिनों में करीब 5.4 सेंटीमीटर खिसक गई है।
तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका आभार। जोशीमठ के भूधसाव पर कुछ और जानकारियों के साथ जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो में। नमस्कार।